हरियों, पर्णा, आज मैं आपके सामने लेके आया हूँ उपरी होटों के बालों को हटाने का नैचुरल तरीका ज्यादा तर महिलाएं अपने उपरी होटों पर उगे बालों से परेशान रहती हैं हालांकि पुरुशों के ये बाल मुछे कहलाती हैं लेकिन महिलाओं में ये खुबसूर्ती में बहुत बड़ी समश्या है इन बालों से कालापन दिखता है और चहरे की रंगत खराब लगती है तो आईए, आज मैं आपको बताता हूँ इन बालों को हटाने का तरीका जिससे उनकी सुन्दरता में दोबारा से चार चांद लग सकते हैं उपाय नमबर एग, नाग हनी थूर का दूद, बालों को जड़ से उखाडने के बाद लगाने से दोबारा बाल नहीं उगते आप सबसे पहले वैक्सीन करवा के अपने बालों को हटा ले और उस पे थूर का दूद लगा ले इससे आपके दोबारा बाल कभी नहीं आएंगे, थूर को इंग्लिश में प्रिक की पियर भी कहते हैं उपाय नमबर दो, सोने से पहले शहद और हल्दी पाउडर को मिला कर वहाँ पर लगाएं जहां बाल उग रहे हैं इससे वहाँ पर बाल उगना कम हो जाएगा उपाय नमबर तीन, बीड रूट या गाजर का जूस, ताजे दूद के साथ मिला कर इसका पेष्ट बना लें और इसे अपने उपरी होटों पर मालिश करें लगभग दस मिनिट बाद इसे ठंडे पाने से दोकर साफ कर लें ऐसा करने से बालों के उगने की गती धीमी हो जाएगी और कुछ महिनों में खतम हो जाएगी उपाए नमबर चार आप हे रिमूबल क्रीम का इस्तमाल भी कर सकते हैं क्रीम को उस थान पर लगाएं जहां बाल हैं और कुछ देर बाद उसे रूई से हटा दें आपको थोड़ी जलन होगी इसलिए उसमें थोड़ी हल्दी का पेश्ट लगाएं जिससे जलन ठीक हो जाएगी तो ये थे अंचाहे बालों से छुटकारा पाने की कुछ नैचुरल तरीके आप इन में से किसी भी तरीक को अपना सकते हैं धन्यवाद तो आईए जुडे रहिए मेरे यानि पाबा टीन पीर के साथ और जानिए धेर सारी बिमारियों के इलाज और अपने सौंदरिय को बढ़ाने के नुस्खे धन्यवाद